Dear student, we have to discuss about the collaboration and networking. Collaboration की हम बात कर रहे हैं, नेटवर्किंग की बात कर रहे हैं और हम उसके इम्पोर्टेंस की बात कर रहे हैं। अब हमारे पास है कोलैबोरेशन और नेटवर्किंग कैसे करनी चाहिए, उसका टूल क्या है। पहला टूल उसका ये है कि हमें इंफॉर्मेशन शेयरिंग एंड एक्सचेंज करनी चाहिए। देखें, जब कभी भी आप डिसीजन मेकिंग कर रहे हैं, हम पहले डिसीजन मेकिंग की बात करते थे लोकल लेवल पर, अब हम डिसीजन मेकिंग की बात करते हैं इंटरनेशनल लेवल पर। जब इंटरनेशनल लेवल की बात करेंगे तो इसका मतलब है कि जब तक हम इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करेंगे, एक्सचेंज नहीं करेंगे, हम कोऑर्डिनेट नहीं करेंगे, जब हमारे दौरान कोऑर्डिनेशन नहीं होगी उस वक्त तक हमारे पास हेट्रोजेनिटी ख़त्म नहीं होगी। देखें, हेट्रोजीनियस ग्रुप कब ख़त्म हो सकते हैं, उनके अंदर होमोजेनिटी कब आ सकती है? जब हम कोऑर्डिनेशन करेंगे। कोऑर्डिनेशन कब हम कर सकते हैं? जब इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि हमें अपनी कोलैबोरेशन और नेटवर्किंग के अंदर जो रोल प्ले करना चाहिए वो है इंफॉर्मेशन शेयरिंग। उसके लिए हमारे पास ज़रूरी है कि हम एक अपना वर्चुअल जोन बनाएं, एक वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन बनाएं। देखिए, हमारे पास एक ऐसी कम्युनिटी होनी चाहिए जो वर्चुअली लिंक्ड हो आपस में प्रोफेशनल्स की, क्योंकि इस वक्त जो हमारे पास साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है, यहाँ पे अब हमारा कनेक्टिविटी इशू नहीं है। देखिए, आज आप स्काइप पे, व्हाट्सएप के ऊपर, मुख्तलिफ जगहों पे के ऊपर मुख्तलिफ ऐसे प्रोग्राम्स हैं, गूगल मीट है, जूम है, यहाँ पे आप मीटिंग्स कॉल कर सकते हैं। और मीटिंग कॉल करने के बाद हम क्या कर सकते हैं, हम इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हमें अपनी पॉलिसीज़ बना बनाते हुए अपने governance method for the sustainable development के लिए, प्रोजेक्ट के लिए हमें आपस की कोऑर्डिनेशन चाहिए। और वो कोऑर्डिनेशन हमें कैसे चाहिए कि हम जब वर्चुअली आपस में लिंक हो जाएंगे।
जब हम आपस में वर्चुअली लिंक हो जाएंगे तो उससे हम अपनी इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। जब हम इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे तो हम अपने प्रॉब्लम्स भी शेयर करेंगे। प्रॉब्लम शेयर करेंगे तो हमारा एक ऐसा मैकेनिज्म इन्वॉल्व हो जाएगा कि उससे हमारा नॉलेज इन्हांस होगा और इन्हांस होने के बाद हमारे नॉलेज के अंदर जो है ना, तमाम नॉलेज के अंदर कंपेटेबिलिटी आ जाएगी और उसके साथ साथ हमारी सस्टेनेबिलिटी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो जाएगी।